वेलकम स्टूडेंट्स, मेरे चैनल Techy Pawan Academy में आपका फिर से स्वागत है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर Subscribe करें। हिंदी में समष्टि अर्थशास्त्र ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है, आप मेरी प्लेलिस्ट जरूर चेक करें। कंप्लीट समष्टि अर्थशास्त्र हिंदी में अवेलेबल है और इंग्लिश मीडियम में Macro Economics हमारी चल रही है, जिसमें हमने काफी हद तक कंप्लीट कर लिया है और ये हमारे गवर्नमेंट बजट का जो चैप्टर चल रहा है उसी क्रम में आज हम देखने वाले हैं difference between revenue receipts and capital receipts. तो ये वीडियो Revenue Receipt और Capital Receipt में क्या डिफरेंस होता है उसको लेकर है। ये क्वेश्चन तीन चार मार्क्स का आ जाता है, तो आप उस क्वेश्चन को देख लें जल्दी से। तो देखिए, हम इस साइड में ले रहे हैं Revenue Receipt और इस साइड में हम लेंगे Capital Receipts. ठीक है, सबसे पहले पहला अंतर हम देख लेते हैं कि क्या होता है दोनों में अंतर। देखिए, Revenue Receipt में पहला पॉइंट क्या है, these receipts do not create any liability for the government. जबकि Capital Receipt में ये क्या कर रहा है, these receipts create corresponding liability for the government. अब यहां देखिए ये चीज होती है, लायबिलिटी आपको हो सकता है पता नहीं हो, है ना। लायबिलिटी का मतलब होता है कि कोई चीज आपके ऊपर, कोई बोझ है आपके ऊपर और वो आपको बाहर में फ्यूचर में उसको पे करना है। भाई मैंने किसी से मान लीजिए उधार लिया हंड्रेड रुपीज, ठीक है, सौ रुपए मैंने उधार लिया, तो अभी तो मेरे पास आए, अभी तो वो क्या है मेरी, अभी तो वो मेरी रिसिप्ट है कि हंड्रेड रुपीज आए ना मेरे पास, तो वो रिसिप्ट हुई। लेकिन मुझे ये भी पता है साथ में कि वो मुझे चुकाना है फ्यूचर में। तो जब कोई ऐसी चीज आए इंडिया के पास, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास, कि उसे फ्यूचर में लौटाना हो, तो उसे हम लायबिलिटी कहेंगे। तो लायबिलिटी कहां क्रिएट होगी? Capital Receipt में। Revenue Receipt में कभी भी लायबिलिटी क्रिएट नहीं होती है। ठीक है, पहला डिफरेंस क्या हुआ कि Revenue Receipt में लायबिलिटी क्रिएट नहीं होती है, जबकि Capital Receipt में लायबिलिटी क्रिएट होती है। दोनों ही चीज क्या है, गवर्नमेंट की रेवेन्यू के बारे में बात हो रही है कि Revenue Receipt जो है गवर्नमेंट की, उसमें क्या चीज आएगी। Number one point. Number two point, these receipts do not cause any reduction in assets of the government. ठीक है, जबकि इस साइड में क्या बोल रहा है Capital Receipt में, these receipts cause reduction in assets of the government. Second point हमारा आता है असेट का। Revenue Receipt से असेट्स में कोई रिड्यूस नहीं होता, जबकि Capital Receipt जो गवर्नमेंट को मिलती है वो हो सकता है आपको असेट बेचकर मिली हो, जिससे असेट क्या हो जाएगी, रिड्यूस।
अगर मैं सिंपल भाषा में बात करूं, एकदम बिल्कुल सिंपल भाषा में, तो capital receipt की खास बात होती है कि इसमें लायबिलिटी और असेट चेंज होती है। लायबिलिटी और असेट किसमें चेंज होती है? capital receipt में। जबकि जो असेट और लायबिलिटी है वो Revenue Receipt में कांस्टेंट रहती है। Revenue Receipt में ना तो लायबिलिटी घटती है ना बढ़ती है, ना ही असेट घटती है ना बढ़ती है, दोनों ही क्या रहेंगे, लायबिलिटी भी कांस्टेंट रहती है Revenue Receipt से और असेट्स भी कांस्टेंट रहती है, दोनों पर कोई इंपैक्ट नहीं होता है। जबकि capital receipt में लायबिलिटी भी चेंज हो सकती है और असेट भी चेंज हो सकती है। ध्यान रखना, दोनों एक साथ चेंज हो ये जरूरी नहीं है, दोनों में से कोई एक एक बार में चेंज होती है, ठीक है ना। तो दोनों में मेन डिफरेंस क्या हुआ आपने देखा कि यहां लायबिलिटी क्रिएट होती है इस रिसिप्ट से, यानी कि गवर्नमेंट को कोई ऐसा पैसा मिले जो उसे फ्यूचर में लौटाना हो, या तो ये हो सकता है लायबिलिटी क्रिएट हो जाए, या गवर्नमेंट ने, जो गवर्नमेंट की कोई कंपनी है, गवर्नमेंट ने अपनी असेट्स बेच दी, कंपनी बेच दी, उसके पास कोई कैपिटल था वो बेच दिया उसको, है ना, कोई मशीन्स वगैरह थी वो बेच दिया, तो उससे क्या होगा, असेट रिड्यूस हो जाएगी। तो ये दो कारण हो सकते हैं। जबकि Revenue Receipt में जो पैसा आ रहा है गवर्नमेंट के पास वो फोकट में आ रहा है एक तरह से। फोकट में मतलब कि ना तो लायबिलिटी क्रिएट हो रही और ना असेट्स बेचनी पड़ रही, फिर भी हमारे पास गवर्नमेंट के पास पैसा आ रहा है। क्लियर हुआ दोनों में? अब इनके हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम एग्जाम्पल देखते हैं Revenue Receipts एग्जाम्पल। बहुत सारे एग्जाम्पल आए हूं ताकि कोई भी क्वेश्चन आपका छूट ना जाए। तो ये हम पढ़ने जा रहे हैं Revenue Receipts के एग्जाम्पल। पहला है goods and services tax GST, ये Revenue Receipt है। जितने भी टैक्स है वो सारे के सारे Revenue Receipt है। क्यों है? क्योंकि टैक्स एक मैंडेटरी पेमेंट है जो हम लोग करते हैं गवर्नमेंट को। लेकिन क्या गवर्नमेंट डायरेक्ट हमको कोई बेनिफिट देती है? नहीं। कोई वायदा करती है कि आप, आप अगर मुझे सौ रुपए टैक्स दोगे तो बदले में मैं आपको दस रुपए यहां छूट दूंगा, ऐसा नहीं ना, कोई नहीं होता। वो वेलफेयर स्कीम चलाती है वो एक अलग बात है, बाकी डायरेक्ट आपको कोई कमिटमेंट नहीं किया कि मैंने हंड्रेड रुपीज पे किया और मुझे गवर्नमेंट कह रही है कि हंड्रेड रुपीज के बदले में हम आपको वन फिफ्टी रुपीज दे देंगे, वन ट्वेंटी रुपीज दे देंगे, ऐसा नहीं है, है ना। तो जितने भी टैक्स हैं वो सब Revenue Receipt में ही आएंगे, पहली चीज। अब कौन कौन से टैक्स हो सकते हैं? GST, goods and service tax, ठीक है, वैल्यू एडेड टैक्स, ये भी, सेल्स टैक्स जो बिक्री कर होता है ना उसको, सर्विस टैक्स, सर्विस पे लगने वाला tax, entry tax, tax from one state to other state border. Entry tax क्या होता है? जब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में सामान जाता है तो उस पर एंट्री टैक्स लगता है, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज जाती है ना उस पर। रोड टैक्स क्या होता है? Tax on registration of vehicle. जब आप कोई व्हीकल लेते हैं, परचेज करते हैं नया, तो उसके ऊपर रजिस्ट्रेशन टैक्स लगता है, तो वो यही है। रोड टोल टैक्स हम जानते हैं, टोल टैक्स कोई टोल होता है हाईवे पे, जो टोल नाका होते हैं उस पे जो टैक्स लगता है। एजुकेशन सेस क्या होता है? This is a tax on tax.
कोई अगर व्यक्ति इनकम टैक्स पे करता है तो उस इनकम टैक्स पर भी एक टैक्स लिया जाता है कि एजुकेशन के वेलफेयर के लिए आप और टैक्स दो, उसी को कहते हैं एजुकेशन सेस, सेस यानी कि इनकम टैक्स पर लगने वाले एक एक्स्ट्रा टैक्स को एजुकेशन सेस का नाम दिया गया है, जो एजुकेशन में ही खर्च किया जाएगा। स्टैम्प ड्यूटी आप जानते ही हैं, ठीक है। एंटरटेनमेंट टैक्स, एंटरटेनमेंट पे लगने वाला टैक्स, जैसे आप मान लीजिए जाते होंगे फिल्म देखने, ये सब है ना। प्रॉपर्टी टैक्स, प्रॉपर्टी पे लगने वाला टैक्स। फिर उसके बाद ट्वेल्व नंबर देखिए, interest tax, gift tax, excise duty. ये क्या होती है? Excise, excise duty is levied on goods manufactured in India which are for domestic consumption like alcohol. Excise duty क्या होती है कि इंडिया में ही कोई चीज मैन्युफैक्चर हुई है और उसका कंजप्शन भी इंडिया में ही हो रहा है, तो उसके ऊपर जो टैक्स लगेगा उसे एक्साइज ड्यूटी कहते हैं। जैसे अल्कोहल पर आपने देखा होगा एक्साइज ड्यूटी लगती है। फिफ्टीन नंबर है custom duty, a tax imposed on imports and exports of goods. जब आप एक देश से दूसरे देश में इंपोर्ट करते हैं गुड्स को या एक्सपोर्ट करते हैं, तब उसके ऊपर लगने वाले टैक्स को हम कस्टम्स ड्यूटी कहते हैं। आपने सुना होगा एयरपोर्ट पे कस्टम ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी, वही है ये। सोलह नंबर कॉर्पोरेट टैक्स, जो कंपनी को प्रॉफिट होता है उस प्रॉफिट पर लगने वाले टैक्स को कॉर्पोरेट टैक्स कहते हैं। ये डायरेक्ट टैक्स है, ध्यान रखना। जैसे इनकम टैक्स डायरेक्ट टैक्स होता है, वैसे कॉर्पोरेट टैक्स कंपनी की आय पर लगता है, ठीक है। आय का मतलब है यहाँ profit. Seventeen number security transaction tax, ये क्या होता है? एसटीटी, आपने शेयर मार्केट में ये शब्द बहुत सुना होगा। Is it direct, it's direct tax levied on every purchase and sale of shares. आप शेयर्स खरीदते हैं और बेचते हैं तो एक टैक्स देना पड़ता है गवर्नमेंट को, उसका नाम है एसटीडी। ये ब्रोकर चार्जेस के अलावा होता है शेयर मार्केट में। आप मेरा दूसरा चैनल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी देखें, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेंटर, उस चैनल पे जाएंगे तो आपको शेयर मार्केट में कैसे काम होता है सारा का सारा बताया गया है। एटीन नंबर है चुंगी टैक्स, ऑक्ट्राई, लोकल टैक्स होता है ये, a tax levied on various goods entering a town और सिटी। जब कोई, ये लोकल टैक्स होता है, लोकल टैक्स मतलब कि कोई सिटी में आप कोई चीज लेके जा रहे हैं, है ना, और ला रहे हैं, तो उसके ऊपर छोटे मोटे टैक्स लगाए जाते हैं लोकल गवर्नमेंट के द्वारा, है ना, तो उसको हम चुंगी टैक्स ये कह देते हैं। नाइनटीन है फीस, बर्थ सर्टिफिकेट आपने बनाया, डेथ सर्टिफिकेट बनाया, पासपोर्ट बनाया, कोर्ट बन, कोर्ट में गए, लैंड की रजिस्ट्री कराई, उन सब की फीस को हम क्या कहेंगे? फीस के नाम से। ये भी गवर्नमेंट की क्या है? Revenue receipt है, क्योंकि इनके बदले में कुछ देना नहीं पड़ रहा है, ठीक है ना, कमिटमेंट नहीं है फ्यूचर का, ना कोई संपत्ति बेची है, ध्यान रखना, असेट्स भी नहीं सेल की है, और क्या असेट सेल नहीं हो रही है और एक और जो हमारा पॉइंट था उस पर भी कोई इंपैक्ट नहीं हो रहा है, लाइबिलिटीज भी क्रिएट नहीं हो रही है। ट्वेंटी फाइन्स, जितने भी चालान होते हैं आप from those who break the law, कोई कानून को तोड़ता है, चाहे से हेलमेट नहीं पहने, है ना, ओवर राइडिंग करे, है ना, कई तरह के चालान कटते हैं, आप भी टू व्हीलर या फोर व्हीलर लेके चलते होंगे, तो जो भी चालान है वो सारे क्या है, गवर्नमेंट की इनकम होती है। Twenty one escheat, escheat is the right of a government to take ownership of estate assets और unclaimed property in the event there are no heirs और बेनिफिशियरीज। मान लीजिए किसी की डेथ हो गई पर्सन की और उसके पास प्रॉपर्टी है और उसने अपना कोई नॉमिनी नहीं बनाया, कोई उसने उसका अपना हेयर नहीं बनाया, कोई बेनिफिशियरी नहीं है उसका प्रॉपर्टी का, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कानून के अनुसार वो प्रॉपर्टी किसकी हो जाती है, फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की हो जाती है, ठीक है, अगर नॉमिनी नहीं है तो। Twenty two income from government enterprises, government को जो उसकी गवर्नमेंट कंपनीज है उससे होने वाली इनकम, जैसे इंडियन रेलवेज है उससे इनकम होगी तो गवर्नमेंट की इनकम आनी जाएगी। Two G, three G, four G, five G and में आगे सिक्स जी भी आने वाला है। इन स्पेक्ट्रम का क्या किया जाता है, ऑक्शन की जाती है, नीलामी की जाती है, तो इससे भी इनकम होगी गवर्नमेंट को, तो ये भी क्या है, revenue receipt. Twenty three donations government को मिलते हैं, जैसे किसी ने पीएम केयर्स फंड में डोनेशन दिया, तो ये भी क्या है, Revenue receipt. तो Revenue receipt क्या होती है, जिनसे ना तो लाइबिलिटी इफेक्ट होती है और ना ही असेट्स इफेक्ट होती है, दोनों में ही कोई चेंज नहीं होता है। फिर आगे देखते हैं capital receipts एग्जांपल देख लेते हैं हम अब। Number one, recovery of loans. आपने लोन की रिकवरी की तो ये capital receipt में आएगा, क्योंकि लोन से आपको क्या मिल रहा था, इंटरेस्ट मिल रहा था। अब आप अगर लोन वापस ले लेंगे तो आपको इंटरेस्ट मिलना बंद हो जाएगा, तो एक तरह से आपकी असेट्स क्या हो जाएंगी, कम हो जाएंगी, आपकी असेट्स रिड्यूस हो जाएंगी। Loans taken by the government from the public, loan अगर गवर्नमेंट लेती है, चाहे से पब्लिक से ले या आरबीआई से ले या रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से ले, उससे क्या होगा, लाइबिलिटी क्रिएट होगी, क्योंकि आज जो लोन लिया है उसे फ्यूचर में चुकाना होगा, है ना, इसलिए। फाइव, डिसइन्वेस्टमेंट, ये क्या होता है, income from selling shares in public sector undertakings. जो गवर्नमेंट की कंपनियां होती हैं, गवर्नमेंट की जो यूनिट्स होती है, अंडरटेकिंग्स होती है कंपनियां, उनके शेयर्स बेचकर या पूरी की पूरी कंपनी बेचकर जो गवर्नमेंट को इनकम होती है उसे हम डिसइन्वेस्टमेंट कहते हैं, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, डिसइन्वेस्टमेंट। ये फायदेमंद होता है, क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट का काम बिजनेस करना नहीं है, गवर्नमेंट का काम क्या है, वेलफेयर करना। जैसे एयर इंडिया है, एयर इंडिया को अभी अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किसको दिया है, टाटा को, टाटा ग्रुप को। आपको एक बात पता नहीं होगी, एयर इंडिया सबसे पहले टाटा समूह की ही थी, फिर भारत सरकार ने निवेदन किया था टाटा ग्रुप से कि कृपया हमको ये भारत देश चलाने के लिए आपकी एयरलाइन दे दो, तो टाटा ग्रुप ने एक सेकंड में भारत के नाम ये कर दी थी कि ठीक है, भारत सरकार इसको ले ले, देश बढ़ाए।
ठीक है। और अब जब भारत को प्रति वर्ष लगभग दस हजार करोड़ का घाटा हो रहा था एयर इंडिया से, तो भारत सरकार ने निवेदन किया टाटा ग्रुप को कि इतना घाटा हो रहा है, हम नहीं झेल सकते, क्या आप ले लोगे? तो टाटा ग्रुप ने फिर देश हित में यह फैसला लिया और तत्काल प्रभाव से भारत सरकार से एयर इंडिया को ले लिया और उसका नाम भी एयर इंडिया ही रखा हुआ है, उसका नाम चेंज नहीं किया है। इसके लिए टाटा ग्रुप को सलाम है। इसके लिए ऐसा देशभक्त ग्रुप हमारे देश में होना चाहिए, ऐसे इंडस्ट्रियलिस्ट। फिर है छठा प्रोविडेंट फंड। प्रोविडेंट फंड जो लोगों का पैसा होता है, जो जमा होता है गवर्नमेंट के पास प्रोविडेंट फंड के रूप में, वो पैसा फ्यूचर में लौटाना है, तो इसे भी capital receipt माना जाएगा। तो इस तरीके से आपने देखा ये सारे के सारे एग्जाम्पल्स और ये सारा का सारा डिफरेंस, तीन ही डिफरेंस है मेन, तो दो तो हमारे उसका लाइबिलिटी का और असेट का हो गया और तीसरा उसके एग्जाम्पल्स के हो गए। तो ये छोटा सा वीडियो था, उम्मीद है आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। चैनल अच्छा लगा हो तो Subscribe जरूर करें। Thank you. Students, मेरे दो चैनल हैं, एक है Techy Pawan Academy, दूसरे का नाम है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेंटर। यूट्यूब के हैं दोनों चैनल। Techy Pawan Academy पर आपको सारा एजुकेशनल कंटेंट मिलेगा Economics के बारे में, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेंटर पर आपको share market, NPS, CCS, NPS rules, PPF, fixed deposit schemes, gold investment schemes, SBI schemes, post office की स्कीम्स, एमएस एक्सेल की मास्टर सीरीज, कंप्यूटर और मोबाइल के सॉल्यूशंस और बेस्ट इन्वेस्टमेंट प्लान की सौ प्रतिशत सही और संपूर्ण जानकारी मिलेगी। तो आप मेरे दोनों चैनल जरूर Subscribe कर लें। आज का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।